नमस्कार, मैं हूं शुभम गुप्ता और JANHITTIMES के इस खास कार्यक्रम बात जनहित की में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक ऐसा विषय जिस पर पूरी दुनिया विचार करने को मजबूर है। हम बात कर रहे हैं cryptocurrency की। अगर आप रातों रात अमीर बनकर अपने सपनों को साकार करना चाहते हैं तो cryptocurrency की ट्रेडिंग की दुनिया में आपका स्वागत है। crypto की ट्रेडिंग में शामिल होने से पहले आप भली भांति समझ लीजिए कि वास्तव में cryptocurrency क्या है और ये कैसे काम करती है। क्या cryptocurrency सौ फीसदी सेफ है या ये एक जोखिम भरा कदम है। हाल ही में गर्ग कमेटी की एक रिपोर्ट आई थी जिसमें कहा गया था कि देश में cryptocurrency का क्रेज साल 2019 से बढ़ा है। गर्ग कमेटी की रिपोर्ट में यह भी कहा गया था कि एक कानून बनाकर देश में सभी निजी वर्चुअल cryptocurrency पर प्रतिबंध लगा देना चाहिए। भारत के युवाओं में इन दिनों cryptocurrency को लेकर बड़ा क्रेज देखा जा रहा है। crypto मार्केट में जिस तरह की, की एक्टिविटी हो रही है उससे ये समझ में आता है कि देश में बिटकॉइन जैसी cryptocurrency की लोकप्रियता तेजी से बढ़ी है। हालांकि अब तक सही पता नहीं लग पाया है कि देश में कितने लोग crypto में ट्रेडिंग कर रहे हैं और इसमें कितनी रकम शामिल है। एक अनुमान के मुताबिक हर 10 में से एक इंडियन cryptocurrency में निवेश कर रहा है। लोग रातों रात अमीर बनने की इस रेस में पीछे नहीं रहना चाहते, इसलिए हर रोज अधिक से अधिक लोग crypto की ट्रेडिंग में शामिल हो रहे हैं। अब क्या होती है cryptocurrency, इसको थोड़ा सा समझ लीजिए। cryptocurrency दो शब्दों से मिलकर बना है। पहला crypto, जो कि एक लेटिन भाषा का शब्द है जो क्रिप्टोग्राफी से बना है, जिसका मतलब होता है छुपा हुआ, जबकि करेंसी भी एक लेटिन भाषा का शब्द है जिसका मतलब होता है पैसा। तो cryptocurrency का मतलब हुआ छुपा हुआ पैसा यानी गुप्त पैसा। आमतौर पर cryptocurrency एक तरह का डिजिटल पैसा है जिसे आप छू तो नहीं सकते लेकिन आप रख सकते हैं, यानी यह मुद्रा का एक डिजिटल रूप है। यह पूरी तरह से ऑनलाइन होता है। आसान भाषा में कहें तो cryptocurrency एक डिजिटल कैश प्रणाली है जो कंप्यूटर एल्गोरिदम पर बनी हुई है। यह सिर्फ डिजिट के रूप में ऑनलाइन रहती है, इस पर किसी भी देश या सरकार का कोई नियंत्रण नहीं होता। अब ये cryptocurrency किसने बनाई और क्यों बनाई, इसको भी थोड़ा सा आप जान लीजिए। इसके बारे में बहुत से लोगों का मानना है कि cryptocurrency 2009 में सतोशी नाकामोतो ने शुरू किया था, लेकिन ऐसा नहीं है। इससे पहले भी कई निवेशकों ने या देशों ने डिजिटल मुद्रा पर काम किया था। यूएस ने सन 1996 में मुख्य इलेक्ट्रॉनिक गोल्ड बनाया था। ये एक ऐसा गोल्ड था जिसे रखा तो नहीं जा सकता था, लेकिन इसे दूसरी चीजों पर खरीदी की जा सकती थी। हालांकि सन 2008 में इसे बैन कर दिया गया था। वैसे ही सन 2000 के साल में नीदरलैंड ने भी पेट्रोल भरने के लिए कैश को स्मार्ट कार्ड से जोड़ा था। ऐसे ही शुरुआत में cryptocurrency को भी अवैध करार दिया गया था, लेकिन बाद में बिटकॉइन की बढ़ती लोकप्रियता के चलते इसे कई देशों ने लीगल कर दिया था।
कुछ देश तो अपनी खुद की cryptocurrency भी ला रहे हैं। आपको बता दें कि बिटकॉइन दुनिया की सबसे महँगी वर्चुअल करेंसी है। अब आपका यह जानना भी जरूरी है कि cryptocurrency कैसे काम करती है। आपको बता दें कि crypto का इस्तेमाल ब्लॉकचेन सॉफ्टवेयर के जरिए किया जाता है। यह डिजिटल मुद्रा इनक्रिप्टेड यानी कोडेड होती है। इसे एक डिसेंट्रलाइज सिस्टम के जरिए मैनेज किया जाता है। इसमें जो भी लेन देन किया जाता है उसका एक डिजिटल सिग्नेचर द्वारा वेरिफिकेशन होता है। क्रिप्टोग्राफी की मदद से हर लेन देन का रिकॉर्ड रखा जाता है। इसके जरिए खरीदी को crypto माइनिंग कहा जाता है, क्योंकि हर जानकारी का डिजिटल रूप से डेटाबेस तैयार करना पड़ता है, जिसके द्वारा ये माइनिंग की जाती है और इसको जो माइनिंग करता है उसे माइनर्स कहा जाता है। अगर आसान भाषा में इसे हम समझें तो cryptocurrency ब्लॉकचेन तकनीक पर आधारित एक वर्चुअल करेंसी है जो क्रिप्टोग्राफी द्वारा सुरक्षित है। ये सारा काम पावरफुल कंप्यूटर्स के जरिए होता है। इसके कोड को कॉपी करना लगभग नामुमकिन है। अब आपके मन में ये सवाल भी उठ रहा होगा कि crypto में लेन देन कैसे होता है, तो आप ये भी समझ लीजिए, cryptocurrency में जब भी कोई ट्रांजैक्शन होता है तो इसकी जानकारी ब्लॉकचेन में दर्ज की जाती है, यानी उसे एक ब्लॉक में रखा जाता है। इस ब्लॉक की सिक्योरिटी और इंक्रिप्शन का काम माइनर्स का होता है। इसके लिए वे एक क्रिप्टोग्राफिक पहेली को हल कर ब्लॉक के लिए उचित हैश यानी एक कोड खोजते हैं। अब हैश खोजने के बाद क्या होता है यह भी समझ लीजिए। जब कोई माइनर पुख्ता हैश खोजकर ब्लॉक सिक्योर कर देता है तो उसे ब्लॉकचेन से जोड़ दिया जाता है। साथ ही साथ नेटवर्क में दूसरे कंप्यूटर्स के जरिए उसे वेरीफाई किया जाता है। इस प्रक्रिया को आम सहमति यानी कंसेंसस कहा जाता है। अब जब आपको आम सहमति मिल जाती है तो उसके बाद समझिए ब्लॉक के सिक्योर होने की पुष्टि हो गई है। वह सही पाया जाता है तो उसे सिक्योर करने वाले माइनर्स को crypto कॉइन दे दिए जाते हैं। ये एक रिकॉर्ड है जिसे आप काम का सबूत भी कह सकते हैं या फिर जिसे काम का सबूत माना जाता है। अब आपके दिमाग में ये सवाल भी उठ रहा होगा कि cryptocurrency अगर डिजिटल रूप में है तो ये कितने तरह की होती है। एक्सपर्ट की राय माने तो कुल 1800 से ज़्यादा crypto मुद्राएं इस दुनिया में उपलब्ध हैं, जिन्हें आप बिटकॉइन के अलावा भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि Ethereum, Litecoin, Dogecoin, Faircoin, Dash, Peercoin, Ripple. ये कुछ ऐसी cryptocurrency है जो मार्केट में आपको आसानी से मिल जाएंगी। अब दुनिया भर में इतने साइबर क्राइम हो रहे हैं कि लोग किसी भी डिजिटल दुनिया में इन्वेस्टमेंट करने से पहले 100 बार सोचते हैं। तो आप भी ये जरूर सोच रहे होंगे कि crypto में इन्वेस्टमेंट करना क्या हमारे लिए सेफ होगा। तो आपको बता दें कि कुछ जानकारों का मानना था कि बिटकॉइन लगभग 180 से 200 डॉलर के आसपास आकर खत्म हो जाएगा, लेकिन जनता द्वारा इसे बड़े पैमाने पर अपनाने के साथ ये और ज्यादा अधिक विश्वास प्राप्त करने लगा। पिछले तिमाही में बिटकॉइन की मार्केट कैप में लगभग 700 मिलियन डॉलर जोड़े गए थे।
हालांकि सितंबर 2020 के बाद कीमत लगभग दुगने से अधिक है। इस बात से अंदाजा लगाया जा सकता है कि crypto पर लोग कितना ज्यादा भरोसा इस समय कर रहे हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। अगली वीडियो में हम आपको बताएंगे कि crypto पर दुनिया भर के देश क्या सोच रहे हैं और कौन सा देश अपनी cryptocurrency लाने की तैयारी कर रहा है और भारत समेत दुनिया भर में crypto की बढ़ती लोकप्रियता से दुनिया की अर्थव्यवस्था पर क्या असर पड़ने वाला है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।